Hello friends, welcome to my channel. My channel name is Babita Vishwakarma. तो आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ बैगन chokha recipe, वो भी यूपी स्टाइल में एकदम सिंपल एंड इजी रेसिपी है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है। तो चलिए फिर chokha recipe का आसान तरीका जानते हैं, किस तरह बनाया जाता है, क्या-क्या चीज़ें लगने वाली है रेसिपी में। तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। अगर आपका सब्जी बनाने का बिल्कुल मूड नहीं है तो आप इस तरीके से सिंपल बैगन chokha recipe बना सकते हो, वो भी एकदम झटपट बनने वाली। तो आप इस चोखे को जो है दाल राइस या रोटी या लिट्टी या भौरी के साथ खा सकते हैं। तो आज मैं सिर्फ आप लोगों के साथ जो है बैगन chokha recipe शेयर करने वाली हूँ, जो हमारे साइड यूपी साइड की जो एकदम फेमस रेसिपी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पर स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हो और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरे चैनल को subscribe कीजिए, जिससे जो भी नए वीडियोस आएंगे उसकी नोटिफिकेशन मिल जाएंगे। तो अच्छे अच्छे वीडियोस देखने हैं तो ज़रूर मेरे चैनल को subscribe कीजिएगा और वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। वीडियो देखने के बाद ज़रूर like कीजिएगा और बताइएगा कि मेरी रेसिपी आप लोगों को कैसी लगती है कमेंट करके, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये रेसिपी शेयर कीजिएगा, जिससे इन्हें भी easy and simple chokha recipe देखने मिलेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं रेसिपी बनाना। तो सबसे पहले यहाँ पे चोखा बनाने के लिए आलू लेना है, बैगन लेना है बड़े वाले, और यहाँ पे टमाटर। तो टमाटर को मैंने थोड़ा सा कट कर लिया है और यहाँ पे बैगन को भी अच्छे मैंने पतले पतले पीस में कट कर दिया है। तो चलिए अब हमें इसे देसी स्टाइल में हम किस तरह से चोखा बना सकते हैं। तो यहाँ पे जो है तवा रख दिया गैस पे। जब तवा गर्म हो जाए तो इसके अंदर हमें एक से दो चम्मच जो है तेल डालने हैं पूरे तवे पे, और आलू, बैगन और टमाटर को अब इस पे हमें एक एक करके रखना है और इसे पकाना है। तो आपके पास अगर कोई बर्तन होगा तो आप उसे ढक कर इस तरह आपको पाँच से सात मिनट बैगन, आलू, टमाटर को पकाना है, वो भी ढककर, वो भी आपका फ्लेम जो गैस का स्लो होना चाहिए। तो चलिए अब इसे ढककर हम पका लेते हैं पाँच से सात मिनट के लिए। और आप देख सकते हो पाँच से सात मिनट हो गया है, मैंने ढककर आलू, बैगन, टमाटर को पका लिया है। और यहाँ पे आप देखो मैं कट करके आप लोगों को बता रही हूँ कि ये सारी चीज़ें पककर हो चुकी है। तो चलिए फिर अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं ठंडा करने के लिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक प्लेट पे मैंने निकाल लिया है ठंडा होने के लिए। अब इसे ठंडा हो जाए तो बैगन के छिलके और टमाटर के छिलके और आलू के छिलके हमें निकाल लेने। यहाँ पे मैंने देखिए आलू, बैगन, टमाटर के छिलके निकाल लिए। अब अच्छे अच्छे से हमें मैश करना है। आप हाथों से भी कर सकते हैं या तो आपके पास मैशर होगा तो आप उससे भी कर सकते हो। तो चलिए अच्छे से हमें पूरा जो है आलू, बैगन, टमाटर को मिक्स कर लेना है।
अगर आप इस तरीके से भून के तवे पे अगर चोखा बनाते हो तो उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। आ, कितने लोग बैगन जो है गैस पे डायरेक्ट भूनते हैं, आ, आप वैसे भी कर सकते हो, अगर अगर इस स्टाइल से आप करोगे तो आपका फटाफट काम हो जाएगा। एक ही तवे पे आप आलू, बैगन, टमाटर को भून सकते हो। यहाँ पे देखिए अच्छे से मैंने मैश कर लिया है। अब इसके अंदर मैंने प्याज जो है बारीक चॉप करके डाल दिया है। अब इसके अंदर लहसुन और हरी मिर्च को एकदम बारीक चॉप कर लिया, वो भी अब मैं डाल दूँगी। अब इसके अंदर हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक आप कम ज़्यादा रख सकते हैं, मिर्ची जो है तीखा पप्पा अपने हिसाब से कम ज़्यादा रख सकते हो। तो चलिए अब इसके अंदर हम डालेंगे धनिया, हरा धनिया, और उसके बाद हम डालेंगे इसमें सरसों का तेल। जी हाँ, सरसों का तेल अगर इस चोखे में डालेंगे ना, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो यहाँ पे मैंने दो बड़े चम्मच सरसों का तेल ऐड कर दिया है। अब इसको अच्छे से हमें मिक्स करना है और चोखा बना के रेडी करना है। तो चलिए अच्छे से हमें सारी चीज़ें मिक्स कर लेनी है, जिससे इन सबका स्वाद चोखे में आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से मिक्स कर लिया है और यहाँ पे हमारा जो है यूपी स्टाइल बैगन चोखा बनकर रेडी हो चुका है। आपके मुंह में पानी आ रहा है ना? जी हाँ, तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा खाने में और ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बनाइए और खाइए, बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। और इसमें सरसों का तेल ज़रूर डालिएगा। तो चलिए प्लेट में निकाल लेते हैं। यहाँ पे मैं देखिए प्लेट में निकाल रही हूँ और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है और खुशबू तो मैं आप लोगों को क्या बताऊँ, बहुत अच्छी आ रही। और जब इसे खाएंगे ना तो आपको गाँव की ज़रूर याद आएगी। तो ज़रूर बनाइएगा एकदम यूपी स्टाइल बैगन chokha recipe. तो आपने पूरा वीडियो देखा होगा तो आप लोगों को पता होगा कितना सिंपल तरीका मैं आप लोगों के साथ शेयर की हूँ। सिर्फ कुछ मिनट में, सिर्फ कुछ मिनट में, दस मिनट में मैं तो कहूँ सिर्फ आपके बैगन चोखा बनकर रेडी हो जाएगा फ्रेंड। अगर आप इस तवे पे इस तरीके से भून के करते हो तो उसका खाने का स्वाद बहुत ही अच्छा आएगा, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा आलू का, बैगन का और टमाटर का। तो इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा रेसिपी की। I hope recipe बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। तो वीडियो एंड तक देखने के लिए thank you so much. और प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए जाइएगा। लाइक करना बहुत ही ज़्यादा फ्री है, बिल्कुल पैसे नहीं लगते हैं। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा खुशी मिलती है, तो ज़रूर लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिएगा। तो ये देखिए गर्मा गर्म baigan chokha recipe. तो चलिए फिर thank you so much and bye bye.